Hey everyone, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे डोमिनोज स्टाइल चीज़ पिज़्ज़ा। ये चीज़ पिज़्ज़ा को बनाने के लिए ना तो मैंने माइक्रोवेव का यूज़ किया और ना ही यीस्ट का यूज़ किया है। इसे हम बनाएंगे तवे पर। वो इतना गज़ब का बनकर तैयार होता है ना कि जिसे भी आप इसे बनाकर खिलाएंगे वो आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। बहुत ही टेस्टी बनता है। तो सबसे पहले हम इसका बेस बनाएंगे। तो मैंने यहाँ पर वन फोर्थ कप फ्रेश दही ले लिया है। एक छोटा चम्मच नमक डाल देंगे, दो टेबल स्पून कुकिंग ऑयल डाल देंगे। इन सारी चीज़ों को हमें पहले अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब यहाँ पर मैंने एक टीस्पून Baking powder डाल दिया है, एक कप मैदा डाल देंगे। अच्छे से हमें इन सारी चीज़ों को पहले मिक्स कर लेना है। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाएंगे और इसका सॉफ्ट आटा गूंद कर तैयार कर लेंगे। जिस तरह से रोटी का आटा होता है ना, बिल्कुल वैसे आटा इसका गूंद कर तैयार कर लेंगे। बहुत ज़्यादा हार्ड या बहुत ज़्यादा सॉफ्ट आटा नहीं रखना है। अब जो यहाँ पर आटा है वो मैंने गूंद कर तैयार कर लिया है। तो इसके ऊपर हम कुकिंग ऑयल लगा देंगे ताकि ऊपर से हार्ड ना हो। अब इसे कवर करके हम तीन घंटे के लिए साइड में रख देंगे। आटा जब तक सेट हो रहा है तब तक हम पनीर को मैरिनेट कर लेंगे। तो मैंने एक कटोरी में कुकिंग ऑयल ले लिया है, नमक डाल देंगे, लाल मिर्च पाउडर, चाट मसाला, इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पनीर को मैंने क्यूब्स में कट करके रखा है, वो इसमें डाल देंगे और मैरिनेट करके साइड में रख देंगे। आटा भी जो है अच्छे से सेट हो चुका है। अब हम आटे को एक बार अच्छे से गूंद लेंगे और जो पिज़्ज़ा की थिकनेस होती है बिल्कुल उसी थिकनेस में हम इसे बेल कर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर जो मैंने इसे अच्छे से बेल लिया है और बेक होते दौरान ये फूले ना, इसलिए हम फोक से इसमें छोटे-छोटे से होल्स बना देंगे ताकि जो इसका बेस है वो बिल्कुल क्रिस्पी बनकर तैयार हो। तो यहाँ पर जो है इसमें मैंने छोटे-छोटे होल्स बना दिए और इसे बेक करने के लिए मैंने यहाँ पर तवा यूज़ किया है। ये कास्ट आयरन का तवा है, ये काफ़ी हेवी होता है, तो जो बेस है बिल्कुल अच्छे से बेक हो पाएगा, बिल्कुल क्रिस्पी बनेगा। जब एक साइड से अच्छे से बेक हो गया तो मैंने इसे पलट दिया है। अब दूसरी साइड से इसे बेक करेंगे और ऊपर मैंने इसमें Tomato ketchup डाल दिए। Tomato ketchup को बिल्कुल अच्छे से हमें स्प्रेड कर देना है। अब इसके ऊपर मैंने चीज़ डाल दिया है, जो पिज़्ज़ाCheese आता है वही वाला लिया है। तो पिज़्ज़ाCheese को अच्छे से डाल देंगे बेस के ऊपर और मैरिनेट किया हुआ पनीर डाल दिया है मैंने यहाँ पर। प्याज को लंबा लंबा कट करके इसके ऊपर डाल दिया है। अब टमाटर डाल देंगे, तो टमाटर को भी मैंने लंबा कट करके इसके ऊपर डाल दिया है। और जो टमाटर के बीज होते हैं वो हमें हटा देना है। टमाटर के बीज को हटाकर इसमें यूज़ करेंगे। अब इसमें हम डालेंगे शिमला मिर्च। तो शिमला मिर्च को भी मैंने यहाँ पर छोटे-छोटे पीसेस में कट करके डाल दिया है। Olives को कट करके डाल देंगे और मैंने यहाँ पर Baby corn डाले इसमें। तो यहाँ पर सारी टॉपिंग्स मैंने इसके ऊपर डाल दी है। अब ऊपर से हम पिज़्ज़ाCheese और डाल देंगे।
और इसे कवर करके हम पाँच से सात मिनट के लिए अच्छे से बेक कर लेंगे। इतनी ही देर में बहुत अच्छे से बेक हो जाता है। लास्ट में मैंने यहाँ पर इसमें कॉर्नर्स पे जो हमने मैरिनेट करके रखा था पनीर, उसका ऑयल बच गया था तो मैंने कॉर्नर्स पे वो लगा दिया है, जिससे कि काफ़ी अच्छा टेस्ट आएगा। अब इसे कवर करके हम पाँच से सात मिनट के लिए बेक कर लेंगे। तो यहाँ पर जो है हमारा पिज़्ज़ा बिल्कुल अच्छे से बेक हो चुका है। ऊपर से मैंने इसमें Red chilli flakes डाल दिए हैं, मिक्स्ड हर्ब्स डाल देंगे। यहाँ पर हमारा चीज़ पिज़्ज़ा बनकर तैयार है। बहुत ही टेस्टी बना था चीज़ पिज़्ज़ा और बहुत ही आसान है इसे बनाना। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। जो आप मार्केट से लेके खाते हैं उस पिज़्ज़ा में और इस पिज़्ज़ा के टेस्ट में कोई डिफरेंस नहीं, बहुत ही टेस्टी बनता है। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.